हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो? I hope so कि आप सब अच्छी होंगे। exam point में आप लोगों का स्वागत है। exam point की तरफ से आज आप लोगों के लिए मैं Bpsc PT एग्जामिनेशन में हर एक सब्जेक्ट में से कौन-कौन से टॉपिक पूछे जाते हैं जिससे हर बार bpsc क्वेश्चन उठा के डाल रहा है, इसके बारे में पूरी की पूरी जानकारी देने वाली हूँ। इससे पहले मैंने बीपीएससी मेंस एग्जामिनेशन पे सारा वीडियो बना रखा है। उसी वक्त बहुत सारे स्टूडेंट मुझसे कह रहे थे, मैम पीटी का भी आप बता दीजिए कि किस तरीके से पढ़ा जाए और कौन-कौन से सब्जेक्ट में कौन-कौन इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। तो मैं उसी को लेकर उन सबको बातों को सुनकर पीटी एग्जामिनेशन के लिए एक अलग से वीडियो बना रही हूँ और इसमें हर सब्जेक्ट में से कौन-कौन से इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है जिस पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है और उन भी सब्जेक्ट में से कौन-कौन टॉपिक पढ़ना है इसके बारे में बताया जाएगा। तो चलिए सेशन शुरू करते हैं। तो आज का सेशन यही है कि Bpsc PT examination 67 BPSC cdpo में Prelims exam यानी पीटी एग्जामिनेशन में कौन-कौन सा टॉपिक पढ़े सभी विषय में। तो मेंस में तो आपको पता है सारा विषय मैंने बता दिया है। आज हम लोग पीटी में देख लेते हैं कौन-कौन सब्जेक्ट होते हैं। तो देखिए पीटी में सब्जेक्ट आपका जो है वो हिस्ट्री है, दूसरा ज्योग्राफी है, तीसरा पॉलिटिकल साइंस है, चौथा आपका इकोनॉमिक्स आ जाएगा, पांचवा इसमें साइंस आता है, ठीक है। और उसके बाद है करंट अफेयर, करंट में नेशनल, इंटरनेशनल और बिहार। देखिए नेशनल यहाँ पर मैंने लिख दिया है, उसके अलावा बिहार, उसके बाद एक है बिहार स्पेशल और एक है सेट प्रैक्टिस। अब एक एक करके मैं आपको बताने वाली हूँ। देखिए इस सबसे पहले बात तो मैं बता देती हूँ, साइंस सिर्फ आपके पीटी एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मेंस में आपको साइंस से क्वेश्चन नहीं आते हैं, ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा। आज के सेशन में मैं बात करने वाली हूँ कि सबसे इम्पोर्टेंट जो हो जाएगा कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स इंपॉर्टेंट है। तो इस सब्जेक्ट में से मैं, मैं आपको बता देती हूँ, इन सभी में से आपको सब पढ़ना है, लेकिन सबसे ज़्यादा आपको ध्यान किस पे देना है तो ध्यान दीजिएगा, जिस चीज़ पे मैं एरो कर रही हूँ उन पे सबसे ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। तो पहला जो सब्जेक्ट है वो हिस्ट्री, ठीक है, दूसरा जो हमारा सब्जेक्ट हो जाएगा वो साइंस, ठीक है, तीसरा जो सब्जेक्ट है हमारा वो है करंट अफेयर और चौथा जो सब्जेक्ट है हमारा वो बिहार स्पेशल। इन सभी सब्जेक्ट में से अगर पूरा सब्जेक्ट करने के पास, करने के लिए आपके पास टाइम है तो आप पूरा पढ़िए, लेकिन अगर आप कम टाइम में पीटी एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करना चाहते हैं, कम टाइम में आपको विषय के बारे में, सभी विषय के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, तो सबसे ज़्यादा आपको ध्यान देना है इन चार विषय पे। पहला हिस्ट्री, दूसरा आपका साइंस, तीसरा करंट अफेयर और चौथा सेट बिहार स्पेशल। ये चार ऐसे सब्जेक्ट है जिससे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन bpsc पूछ रही है। 30 से 40 क्वेश्चन बिहार स्पेशल में पूछा जाता है, 20 से 30 क्वेश्चन करंट अफेयर में, हिस्ट्री में 30 से प्लस क्वेश्चन रहते हैं, साइंस में भी 20 से प्लस क्वेश्चन रहते हैं। तो इन सभी सब्जेक्ट में सबसे ज़्यादा इन चार सब्जेक्टों पे ध्यान देना है। उसके अलावा अगर आपको थोड़ा टाइम बचता है तो आप भूगोल, और राजनीतिक शास्त्र और उसके बाद अर्थशास्त्र को देख सकते हैं, ठीक है। और इस इन तीन सब्जेक्ट में से अगर आपको किसी को देखने का जरूरत है तो भूगोल और राजनीतिक शास्त्र देखिए, अर्थशास्त्र को छोड़ दीजिए। अर्थशास्त्र में बिल्कुल भी नहीं क्वेश्चन आएंगे, वो जब भी आएंगे तो करंट से रिलेटेड आएंगे। तो जब भी करंट से अगर इकोनॉमिक्स आता है तो आप जब करंट पढ़ रहे हैं तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो अगर इन तीनों जो छूट गया, जो आपका भूगोल हो गया, राजनीतिक शास्त्र हो गया और अर्थशास्त्र, तो इसमें से भूगोल और राजनीतिक शास्त्र पे ज्यादा। अब इन दोनों में से अगर कहा जाए तो राजनीतिक शास्त्र पे ज्यादा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। एक बार आप मेरी बात को अच्छे से, मैं फिर रिपीट कर रही हूँ अपनी बात को, आप लोग अच्छे से सुनिएगा। जैसा कि आप सब देख रहे हैं पीटी एग्जामिनेशन में कुल इतने सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। इन इतने सब्जेक्ट में से चार इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है जिसको आपको लेके चलना है पर डे, पर डे में आपको लेके चलना है। पहला इतिहास, दूसरा साइंस, तीसरा करंट अफेयर और चौथा बिहार स्पेशल, ठीक है। अब हमारे पास तीन सब्जेक्ट बच गया, वो है भूगोल, राजनीतिक शास्त्र और अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र को बिल्कुल निगलेक्ट नहीं करना है। अर्थशास्त्र अगर क्वेश्चन आएगा तो बिहार से आएगा, बिहार सॉरी करंट अफेयर से पूछा जाएगा, ठीक है। तो आपको अर्थशास्त्र में उतना ध्यान देने की जरूरत नहीं है। अब बच गया ज्योग्राफी और पॉलिटिकल यानी भूगोल और राजनीतिक शास्त्र। इन दोनों में से सबसे ज्यादा अगर क्वेश्चन आएगा आपका तो आएगा राजनीतिक शास्त्र। तो अगर आप लोग जैसे ये चार सब्जेक्ट को पूरा कंप्लीट करके आपके पास टाइम रहेगा तो आप भूगोल और राजनीतिक शास्त्र पे ध्यान दीजिएगा। तो इससे साफ पता चल गया आपको कि चार मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, उन सब्जेक्टों को ध्यान देने की जरूरत है आपको, history, current affair, Bihar special और साइंस। अब मैं यहाँ डिफाइन करने वाली हूँ करंट अफेयर को। देखिए करंट अफेयर में आपको सबसे ज्यादा नेशनल इंटरनेशनल के साथ साथ बिहार स्पेशल करंट अफेयर को ध्यान देना है, क्योंकि आप बिहार पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो बिहार का करंट अफेयर आपसे बहुत पूछा जाएगा, ठीक है। नेशनल इंटरनेशनल के साथ आपको बिहार का करंट अफेयर ध्यान देना है। और वो इसके अलावा यहाँ पे जो आपका एक इम्पॉर्टेंट मैंने यहाँ सेशन रखा है सेट प्रैक्टिस। सेट प्रैक्टिस ऐसा चीज है आपके लिए जो आप जितना भी आप पढ़ेंगे आपका रिजल्ट यहीं पे दिखेगा सेट प्रैक्टिस में। कुछ भी हो जाए एक सेट प्रैक्टिस आप पर डे करिए और सेट प्रैक्टिस करने के लिए ई ऑप्शन वाला सेट प्रैक्टिस खरीदिएगा जिसमें पांच ऑप्शन के साथ bpsc Exam ले रही है, वही पांच ऑप्शन वाला बुक खरीदिएगा और उसी से सेट प्रैक्टिस करिएगा पर डे, ठीक है। पर डे सेट प्रैक्टिस करना है, ठीक है। ये प्रैक्टिस ही आपको सारे सारे जो आप पढ़ रहे हैं उसका रिजल्ट आपको बताएगा, ठीक है। तो आप लोग देख लिए कि कौन कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हैं जिसको आपको ध्यान देना है और कौन कौन से उसके अलावा और इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है जिस पे भी ध्यान देने की जरूरत है। आज के सेशन में मैं हिस्ट्री के बारे में बताने वाली हूँ, ठीक है। हिस्ट्री, ठीक है, indian history, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता ही है कि indian history में तीन पार्ट्स होते हैं, ठीक है, प्राचीन, मध्य और आधुनिक। आज मैं आपको प्राचीन भारत, प्राचीन इतिहास के बारे में बताने वाली हूँ कि प्राचीन इतिहास से कौन कौन से टॉपिक्स आते हैं जिसे bpsc क्वेश्चन पूछती हैं, और साथ ही साथ में मैं अपना खुद का नोट्स भी आपको दिखा दूंगी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं हम लोग।
तो देखिए सब्जेक्ट हिस्ट्री इतिहास 67 bpsc और cdpo के पीटी एग्जामिनेशन के लिए महत्वपूर्ण टॉपिक कौन कौन से है। तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि आपको पता ही है कि हिस्ट्री में तीन सेशन होते हैं। एक हो जाता है आपका प्राचीन भारत जिसे Ancient history, दूसरा आपका हो जाएगा मध्यकालीन जिसको मिडीवल हिस्ट्री कहते हैं, और तीसरा हो जाएगा मॉडर्न जिसको आधुनिक भारत कहते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि Ancient history के बारे में पूरी की पूरी आज मैं टॉपिक बता देती हूँ कि कौन कौन टॉपिक से Bpsc PT examination में हर बार क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अगर आपको विश्वास नहीं है तो प्रीवियस क्वेश्चन बैंक उठाइए और देख लीजिए, आपको खुद पता चल जाएगा। तो Ancient history में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिस पॉइंट से, तो वो है देखिए, पहला है प्राचीन भारतीय इतिहास का स्रोत, दूसरा आपका प्रो प्रागैतिहासिक आपका काल आ जाएगा। जो प्रो ऐतिहासिक काल जो आता है उसमें पाषाण काल और धातु काल आएगा। देखिए मैंने दोनों तरफ कर रखा है इसके लिए, ठीक है। प्रागैतिहासिक काल में जो आ जाएगा दो पढ़ने के लिए आ जाएगा, एक पाषाण काल आएगा, एक धातु काल, धातु युग आएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आ जाएगा सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता अगला टॉपिक है। फिर उसके बाद आ जाएगा आपका वैदिक सभ्यता, वैदिक सभ्यता में ऋग्वैदिक और उत्तर वैदिक, ठीक है। फिर उसके बाद आ जाएगा धर्म, धर्म सुधार आंदोलन में जैसे जैन धर्म, बौद्ध धर्म और इस्लाम धर्म, इन तीनों से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। शैव धर्म और एक और धर्म हो, ईसाई धर्म होते हैं, वो से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, ये तीन ही से पूछा जाएगा। ज्यादा करके आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा बौद्ध के बारे में, फिर जैन के बारे में, तब इस्लाम के बारे में पूछा जाएगा। फिर अगला जो हो जाएगा वो है मगध राज का उत्कर्ष, ठीक है। नेक्स्ट हो जाएगा हमारा मौर्य साम्राज्य। उसके बाद आ जाएगा भारत में यवन राज। भारत में जो यवन राज आया था उसमें शक, कुषाण और गुप्त आ जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद पुष्पभूति वंश आ जाएंगे। ये भारत में जो यवन राज होंगे उसी में कंबाइन आप कर जब पढ़िएगा तो आपको मिल जाएगा शक वंश आ जाएगा, कुषाण आ जाएगा, गुप्त आ जाएगा और पुष्पभूति वंश के बारे में आपको जानकारी दिया जाएगा उसमें। फिर उसके बाद आ जाएगा दक्षिण भारत के प्रमुख राजवंश, जो राजवंश रहे रहे दक्षिण भारत के उसके बारे में। और एक जो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पूछा जाता है bpsc में, इधर कुछ दिनों से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, वो सिकंदर का आक्रमण का पूछा जा रहा है। तो आज जो मैं आपको टॉपिक बता रही हूँ वो Ancient history का है, प्राचीन भारत का इतिहास का है। और जैसा कि मैंने आपको कहा, जैसे कि मैंने आपको पूरा टॉपिक बता दिया, उसके बाद मैं आपको अभी बोली थी कि मैं आपका अपना नोट्स बताऊं, दिखाऊंगी कि किस तरीके से मेरा खुद का नोट्स बना हुआ है। तो चलिए मैं उसको भी दिखा देती हूँ। एक्चुअली मैं आपको नोट्स से ही बताने वाली थी, अलग से पेज में बताने वाली नहीं थी, लेकिन क्या है ना कि नोट्स मैं थोड़ा छोटा छोटा लिखी हूँ तो शायद आप लोग को दिखाई ना देता, इसलिए मैं अलग से पेज में बनाई थी। तो ये देखिए मेरा यहाँ पे लिखा हुआ है Ancient history के मेरे पास ये नोट्स है। देखिए बिल्कुल भी मैंने इस तरीके से ही बना कर रखा है, जो जो इसमें लिखा हुआ है वही चीज़ें मैंने इसमें भी आप लोग को बताया है, तो आप लोग देख सकते हैं। ये मेरा नोट्स है, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको कहा थोड़ा छोटा छोटा लिखा हुआ है, तो यही है। इसी तरीके के मैं बनाकर और इस सारे के सारे देख रहे हैं आप, ये मेरा नोट्स बना हुआ है।
हैंड रिटन नोट्स है मेरा खुद का। और मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताने वाली हूँ, शायद आप लोग को सुनकर भी थोड़ा सा अजीब लगे, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ। और देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि जब भी मैं bpsc का पढ़ाई करना शुरू की थी तो मैंने कोई भी बुक नहीं खरीदा था, एक भी बुक मैंने नहीं खरीदा था। मैंने सारे के सारा जितना भी सब्जेक्ट है उन सब का हैंड रिटन नोट तैयार किया था। यानी कि समझ लीजिए कि मैंने खुद का अपना बुक तैयार कर लिया था। मैं बुक बहुत दिन के बाद खरीदना शुरू की, जब मुझे थोड़ा सा लगा कि नहीं अब बुक की ज़रूरत है, तब मैंने सारे जितने भी सब्जेक्ट है उन सभी सब्जेक्ट का मैंने खुद का हैंड रिटन नोट्स तैयार कर रखा था। तो Ancient history का आपने देख लिया कि किस तरीके से मेरे नोट्स में बिल्कुल इसी तरीके से बनाए हुए हैं, और ये मेरा खुद का हैंड रिटन नोट्स है, जैसे कि आप देख रहे हैं सब कुछ इसमें लिखा हुआ है। जितना कुछ मैं आपको टॉपिक बता रही हूँ सभी टॉपिक इसमें दिए हुए हैं, ठीक है। ये हर एक टॉपिक के जिस तरीके से आपको बुक में पढ़ने के लिए मिलेगा उसी तरीके से मैंने अपने हैंड रिटन नोट्स में भी रखा है और यही सब टॉपिक्स का बना रखा है। अब देखिए, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आएगा, आपको सब लोग कहेंगे कि मैम कहाँ से पढ़ें, क्या पढ़ें, तो मैं आपको बता देती हूँ, इसको पढ़ने के लिए कोई भी बुक का इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक बुक इस्तेमाल करिए, वो है लूसेंट, ठीक है। लूसेंट में भी आपको बहुत सारे टॉपिक्स हैं, ठीक है। लूसेंट जब उठाइएगा तो वहाँ भी विषय वस्तु में बहुत सारा टॉपिक है, लेकिन उन विषय वस्तु को छांट कर आप इतना ही को ध्यान दीजिएगा Ancient history में। इसका वजह एक है, क्योंकि आपको पता है Ancient history, मेडिवल और मॉडर्न तीनों को मिलाकर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसीलिए आपको बस इतना ही टॉपिक एंशिएंट में याद रखना है। फिर इसके बाद मैं जो नेक्स्ट वीडियो आएगा मेरा, उसमें मैं मेडिवल के बारे में बताऊंगी, फिर उसके बाद आधुनिक भारत के बारे में यानी कि मॉडर्न के बारे में बता दूंगी कि कौन कौन से टॉपिक में पढ़े जाते हैं। तो आज बहुत सारे स्टूडेंट थे जो कह रहे थे कि मैम पीटी के लिए बता दीजिए, पीटी में इंपॉर्टेंट क्या क्या है, तो ये वीडियो देखने के बाद उनका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो आज, आज का जो सेशन था उन सभी स्टूडेंट को प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए ही था जिनको पीटी में प्रॉब्लम हो रही थी। मेंस का वीडियो बना हुआ है, bpsc मेंस का सारा बुक हर चीज को बता दिया गया है, हर टॉपिक को डिफाइन कर दिया गया है, आप लोग उसको जरूर देख लीजिएगा। आज मैंने आपको पीटी वही शुरुआत कर दिया है। पीटी में सबसे पहले मैंने हिस्ट्री उठाया है, जो चार इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है उनमें से हिस्ट्री उठाया है। हिस्ट्री में पहला मैंने Ancient history का टॉपिक आप लोग को बता दिया है, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और आप लोग को अगर कोई प्रॉब्लम हो तो इसका टेलीग्राम चैनल पे सेंड कर दिया जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज के सेशन में बस इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होगी हिस्ट्री के दूसरा जो पार्ट है मध्यकालीन भारत यानी कि medieval history, medieval Indian history में आपसे मुलाकात होगी कि उसमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है पढ़ने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, और वो भी मैं आपको अपना नोट्स से भी बता दूंगी, अपने नोट्स भी दिखा दूंगी साथ साथ में। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ, यानी कि हिस्ट्री के दूसरा पार्ट के साथ। Thank you so much.